नमस्कार गाइज, आज है 27 जुलाई 2024। तो आज हम लोग लेक्चर 27 के बारे में बात करेंगे। तो आप तमाम नेट और jrf की तैयारी करने वाले बच्चे तथा future assistant professor, associate professor तथा प्रोफेसर, वाइस चांसलर, चांसलर बनने वाले तथा हिस्ट्री को डेप्थ में पढ़ने वाले ऑब्जेक्टिव के रूप में, तो आप सभी लोगों का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। तो चलिए, कल हम लोगों ने लेक्चर 26 किया था, आज हम लोग लेक्चर 27 को शुरुआत करते हैं। Let's start the topic. तो कल हम लोगों ने ऋग्वैदिक काल का समाज के बारे में देखा था कि समाज उस समय परि-, आधार क्या था, तो परिवार था और परिवार संयुक्त परिवार में रहता था। वृहद परिवार की संकल्पना थी जिसे कुल कहा जाता था। और फिर दसवें मंडल की चर्चा फिर बाद में की गई थी जिसमें पुरुष सूक्त थी और इसमें चार वर्ण का वर्णन किया गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। अब उसके आगे देखते हैं, उसके आगे यूं रहा, प्रारंभ में हमें तीन वर्ण का ही उल्लेख मिलता है, ब्रह्म, क्षत्र और वैश्य। और आप लोग को पता ही है कि दसवां मंडल सबसे लास्ट में जोड़ा गया था, बाद में जोड़ा गया था। तो परंतु पुरुष सूक्त का दसवां मंडल जो बाद में जोड़ा गया था उसी में हमें चार वर्ण मिलता है, लेकिन प्रारंभ में तीन वर्ण ही थे। चौथा वर्ण कौन जुड़ा, तो शूद्र जुड़ गया। तो इस तरह से चार वर्ण हो गए, कौन कौन, ब्रह्म, क्षत्र, वैश्य और शूद्र। अब आगे देखते हैं, आगे है, आगे आप लोगों का ऋग्वैदिक काल में दास प्रथा थी, तो बिल्कुल थी, ऋग्वैदिक काल में दास प्रथा थी, परंतु इन दासों का उपयोग घरेलू कार्य के लिए किया जाता था, सिर्फ घर के काम के लिए, ना कि आ, वर्तमान जैसे दास का उपयोग किया जाता है, एकदम सब काम एकदम पूरा जोत दिया जाता है, उनको पूरा काम करवाया जाता है, वैसे नहीं था, केवल घरेलू कार्यों के लिए इन दासों का प्रयोग किया जाता था। तो ऋग्वैदिक काल में भी दास प्रथा थी, तो वर्तमान दास से इसका तुलना नहीं करना हम लोग को, ओके, इसलिए ब्रैकेट में ये भी आप लोगों को लिख के दे दिया गया है। अब आगे, ऋग्वैदिक काल के समाज में तीन लोग थे, अर्थात तीन वर्ग थे। कौन कौन, तो एक योद्धा रहते थे, एक पुरोहित थे और एक आम जन थे। तो कितने लोग थे, अर्थात कितने वर्ग में विभाजित था ऋग्वैदिक काल का समाज, तो तीन वर्गों में विभाजित था, योद्धा, पुरोहित और आमजन। समाज कैसा था ऋग्वैदिक काल का, तो ऋग्वैदिक काल का समाज कबीलाई अर्थात ट्राइबल सेटअप था। ट्राइबल, आप लोग एस सी एस टी का नाम सुनेंगे तो एस टी शेड्यूल्ड ट्राइब होता है, तो ट्राइब जो कबीले में रह-, रहते हैं, जैसे कि कबीलाई ट्राइबल सेटअप। ये लोग घुमंतू थे, अर्थात घूम घूम के अपना भोजन एकत्रित करते थे। समाज के साथ था कबीलाई था, घुमंतू थे। लोग कबीलों में रहते थे, कबीला बना के रहते थे, जैसे कि आप लोगों ने क-, कुछ कार्टून में भी देखा होगा। अब आगे, प्रत्येक कबीला का मुखिया होता था और इन कबीलों का मुखिया भी होता है। सेना कबीलाई थी, अर्थात कोई संगठित सेना नहीं थी। ये लोग संगठित सेना नहीं रखते थे कि आक्रमण होगा तो इस तरह से बचेंगे, संगठित सेना का नहीं रखते थे ऋग्वैदिक काल में। अब आगे, एकल विवाह था, उस समय सिर्फ एक विवाह ही होते थे, परंतु कहीं-कहीं बहुविवाह का भी चर्चा था, लेकिन बहुविवाह जो वो रेयर होता था। क्या होता था, रेयर। नियोग प्रथा का भी साक्ष्य मिला। अब ये नियोग प्रथा क्या है, तो नियोग प्रथा का मतलब होता है कोई भी विधवा जिसके पति मर गए हैं तो वो संतान प्राप्ति के लिए अपने उसी परिवार के किसी सदस्य के साथ संबंध बनाकर संतान पैदा कर सकती थी, जैसे कि अपने देवर के साथ। तो इस प्रकार से संबंध बनाकर वे संतान पैदा कर सकती थी, इसे नियोग प्रथा कहते हैं। तो इस प्रथा का भी साक्ष्य मिला है ऋग्वैदिक काल में। यह कोई विवाह संस्था नहीं थी। नियोग प्रथा जो है कोई विवाह संस्था नहीं थी कि अगर पति मर गया बच्चे नहीं है तो ये करना जरूरी है, इस संस्था को करवाना, ये सब कोई संस्था नहीं थी। और विवाह एक पवित्र संस्था थी, विवाह करवाना एक पवित्र संस्था थी। तलाक का जिक्र नहीं मिलता, मतलब ऋग्वैदिक काल में तलाक नहीं होता था। अब आगे ऋग्वैदिक समाज में क्या क्या नहीं था, ये सब था और क्या क्या नहीं था। तो बाल विवाह नहीं था, अगर बच्चे में शादी नहीं होती थी, दहेज प्रथा नहीं था, जाति प्रथा नहीं था या जाति नहीं थी, जैसे कि आज के ज़माने में चौरसिया, चौधरी, तेली, ब्राह्मण, ये सब बहुत सारी जातियां में बट गई है अपना समाज, तो ये सब समाज में नहीं था। पर्दा प्रथा नहीं थी, सती प्रथा नहीं था, लिखावट का प्रमाण नहीं मिलता है कि कुछ चीज़ पहले के जो ऋग्वैदिक काल के लोग लिखते थे, ऐसा प्रमाण नहीं मिलता है। और बहु प्रथा ये सब समाज में नहीं था, बहु प्रथा भी ये सब समाज में नहीं था। ये सब समाज में क्या था, नहीं था। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकता है कि ऋग्वैदिक काल में इनमें से क्या नहीं था, सती प्रथा और भी देख लेगा, विवाह संस्था थी ये सब, तो सती प्रथा नहीं था, ये सब संस्था नहीं थी। ओके, अब आगे देख लेते हैं, ये सब समाज में नहीं था। आगे आप लोगों का केवल तीन आश्रम थे। कौन कौन आश्रम थे? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ। चौथा आश्रम संन्यास नहीं था। किन कौन कौन आश्रम थे? जैसे कि आप लोगों का तीन वर्ण ही था पहले ऋग्वैदिक काल में, कौन कौन? तो ब्रह्म, क्षत्र और विष, और बाद में पुरुष सूक्त को जोड़ा गया था दसवें मंडल में। केवल तीन आश्रम थे, कौन कौन? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ। और आप लोग को पता है कि ब्रह्मचर्य का जीवन जीरो से पच्चीस साल का होता है, फिर गृहस्थ का पच्चीस से पचास साल का, और वानप्रस्थ का पचास से पचहत्तर साल का, और फिर संन्यास का जीवन पचहत्तर से सौ साल का होता है। तो केवल तीन आश्रम थे, कौन कौन? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, और चौथा आश्रम नहीं था ऋग्वैदिक काल में। इसे उत्तर वैदिक काल में जोड़ा गया था आश्रम को। आगे है आप लोगों का विधवा विवाह था परंतु कॉमन नहीं था, अर्थात तो विधवा का विवाह होता था लेकिन सारे विधवा का विवाह हो ये भी जरूरी नहीं था, ये कॉमन रेयर ही होता था विधवा का विवाह। जीवन भर जो कन्याएं अविवाहित रहती थी उन्हें अमाजू कहा जाता था। कोई ऐसी भी स्त्रियां थी जो कि जीवन भर शादी नहीं करती थी तो उन्हें क्या कहा जाता था? अमाजू कहता था। और ये क्वेश्चन आप लोग का कई बार पूछा है तो आप लोग इसे नोट कर ले, वीवीआई बना ले। ओके, नेक्स्ट है आप लोगों का केवल व्यवसाय का प्रचलन था। व्यवसाय का मतलब कि बिजनेस, इसका प्रचलन था। ऋग्वैदिक काल में महिला की स्थिति आप देख लेते हैं तो विदुषी, विदुषी का अर्थ होता है विद्वान। क्या होता है? विद्वान। विदेशी महिलाओं का वर्णन मिलता है कहाँ? तो ऋग्वैदिक काल में। तो ऋग्वैदिक काल की विदेशी महिला कौन कौन है? ब्रह्मवादिनी विश्ववारा है, ब्रह्मवादिनी अपाला है, ब्रह्मवादिनी घोषा है, ब्रह्मवादिनी सूर्या है, ब्रह्मवादिनी सिक्ता है, ब्रह्मवादिनी लोपामुद्रा है। तो ये सब विदुषी महिलाएं हैं और महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी थी। और ये जो ब्रह्मवादिनी सबके आगे लगा है, इन ब्रह्मवादिनी का अर्थ है मंत्रों की रचना की है। इन सब महिलाओं ने मंत्रों की रचना की है। और ये जो लोपामुद्रा है, ये जो विदुषी महिला लोपामुद्रा, ये अगस्त ऋषि की पत्नी थी, ऋषि अगस्त की पत्नी थी और जो कि विदर्भ राजकुल में जन्म लिए थे।
अब आ जाते हैं उत्तर वैदिक काल की महिला से इनका तुलना करते हैं ऋग्वैदिक महिलाओं की। विदुषी महिलाएं गार्गी और मैत्रेयी थी। उत्तर वैदिक काल में विदुषी महिला कौन कौन थी? तो वो गार्गी और मैत्रेयी थी। ऋग्वैदिक काल में महिलाओं को क्या क्या का अधिकार था वो देख लीजिए। शिक्षा का अधिकार था ऋग्वैदिक काल में, सोच लीजिए किस प्रकार का समाज था, कितना अच्छा था ऋग्वैदिक काल। उपनयन संस्कार का भी अधिकार था। उपनयन संस्कार का मतलब मुंडन चूड़ाकर्म होता था महिलाओं का। जैसे कि आप लोग अभी तिरुपति जाते होंगे तो वहाँ महिलाओं का मुंडन होता है, तो उस समय भी ऋग्वैदिक काल में भी मुंडन अर्थात चूड़ाकर्म, चूड़ा मतलब बाल होता है, तो उपनयन संस्कार का भी अधिकार था। कहाँ? तो ऋग्वैदिक काल में महिलाओं के को शिक्षा का अधिकार था, उपनयन संस्कार का भी अधिकार था, वैदिक शिक्षा का अधिकार था, वैदिक शिक्षा दिए जाते थे, सोच लीजिए। और यज्ञ का भी अधिकार था, महिलाएं यज्ञ भी कर सकती है। राजनीतिक संस्थाओं जैसे सभा समिति में भी भाग लेने का अधिकार था। इस सभा समिति के बारे में भी आप लोगों के साथ आगे चर्चा की जाएगी। तो राजनीतिक संस्था में भी भाग लेती थी, सोच लीजिए किस प्रकार का समाज था, कितना अच्छा था। और ऋग्वैदिक काल, जबकि उत्तर वैदिक काल में आप देख लीजिए, ऋग्वैदिक काल में ये सब का अधिकार था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में ये सारा चीज़ महिलाओं से छीन लिया गया। ना ही शिक्षा का अधिकार मिला, ना ही उपनयन संस्कार मिला, ना ही वैदिक शिक्षा मिला, ना ही यज्ञ मिला और ना ही राजनीतिक संस्था सभा समिति में भाग लेने का अधिकार मिला। कहाँ, कब? तो उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल का पीरियड आप लोग को पता है कि हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईसा पूर्व तक है। तो उत्तर वैदिक काल में महिलाओं को इन सब का अधिकार नहीं था, महिलाओं की स्थिति में गिरावट आ गई, क्योंकि ये सब अधिकार ही नहीं दिया गया तो महिला क्या करेगी बताइए, सोच लीजिए। और पहले महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी थी, पितृसत्तात्मक थी, लेकिन महिलाओं की स्थिति बहुत ही अच्छी थी, सोच लीजिए। अब आगे है आप लोगों का, आगे है ऋग्वैदिक काल में जो वस्तु मिलती थी उसे वस्तु कहा गया है। अब ऋग्वैदिक काल में कोई, कोई जो जो वस्तु मिलती है उसे क्या कहा जाता है? वस्तु कहा जाता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाता है कि ऋग्वैदिक काल में मिलने वाले वस्तु को क्या कहा जाता था, तो वस्तु। आगे आप लोगों का ऋग्वैदिक काल की राजनीतिक स्थिति। अब देख लेते हैं राजनीतिक स्थिति कैसी थी। तो महिलाएं सभा एवं समिति में भाग लेती थी, ये तो आप लोग को बता दिया गया था महिला में ही कि ये सभा समिति में भाग लेती थी, तो राजनीतिक स्थिति में भी सेम हो जाएगा। लोग यायावरी घुमंटू थे, ये आप लोग को बता दिया था। कबीलाई परिवार था अर्थात ट्राइबल सेटअप था। और ये आप लोगों के लिए बहुत मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये पूरा चीज़ देख लीजिए। कई परिवार मिलेंगे तो कुल बनेगा और कुल का मुखिया क्या कहलाएगा? कुलप कहलाएगा। और कई कुल मिलने से ग्राम बनेगा। देख लीजिए, परिवार मिलेगा तो कुल बनेगा, कुल मिलेगा तो ग्राम बनेगा, और ग्राम मिलेगा तो जन बनेगा, और जन मिलेगा तो उसके बाद आप लोगों का विश्व बनेंगे, और विश्व के बाद राष्ट्र बनेंगे। देख लीजिए, परिवार के मिलने से कुल बनता है, कई कुल के मिलने से ग्राम बनता है, कई ग्राम के मिलने से जन बनता है, कई जन के मिलने से विश्व बनता है, और कई विश्व के मिलने से राष्ट्र बनता है। और देख लीजिए, कुल का मुखिया क्या कहलाता है? कुलप कहलाता है। ग्राम का मुखिया क्या कहलाता है? ग्रामणी कहलाता है। जन का मुखिया जनपति या फिर गोप्ता या गोप्ता जनस कहलाता है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग को पूछा गया है, तो इसे भी आप लोग नोट करके रखेंगे कि जन का मुखिया क्या क्या कहलाता है? जनपति, गोप्ता, गोप्ता जनस कहलाता है। विश्व का मुखिया विश्वपति कहलाता है। और फिर लास्ट में राष्ट्र, राष्ट्र का मुखिया राजा या फिर राजन कहलाएगा, जो कि आप लोग जानते ही हैं। राष्ट्र का मुखिया क्या कहलाएगा? राजा या राजन। तो उसी को इसी यहाँ पर समझाया गया डायग्राम के माध्यम से। कई परिवार मिलेंगे तो कुल बनेगा, कुल कई कुल मिलेंगे तो ग्राम बनेगा, कई ग्राम मिलेंगे तो जन बनेगा, और कई जन मिलेंगे तो आप लोग का विश्व बनेगा, और कई विश्व मिलेंगे तो राष्ट्र बनेगा। राष्ट्र का मुखिया राजा अथवा राजन कहलाएगा। आगे आप लोगों का ऋग्वेद में राजन शब्द का उल्लेख है। किन शब्द का उल्लेख है? राजन शब्द का उल्लेख है। राजा की कोई संकल्पना नहीं है, राजा की संकल्पना नहीं, नहीं है, लेकिन राजन शब्द का उल्लेख है। केवल कबीलाई मुखिया का उल्लेख है। किसका उल्लेख है? कबीलाई मुखिया का उल्लेख है। कबीलाई मुखिया वो होते थे जो लोगों की देखरेख करते थे। कबीलाई मुखिया का मतलब जो लोगों की देखरेख करते थे। आगे आप लोगों का ऋग्वेद में जन शब्द का उल्लेख 275 बार किया गया है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ऋग्वेद में जन शब्द का उल्लेख कितने बार किया गया, तो 275 बार किया गया है, जिससे जन की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। जिसका ज़्यादा बार उल्लेख किया गया मतलब कि वो इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग, आप, आप लोगों का जैसे कि कोई गर्लफ्रेंड होगी तो आप लोग दिन भर उसी के बारे में सोचते रहेंगे तो वो आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। उसी तरह जितनी बार इसमें उल्लेख किया गया है तो उसकी भूमिका महत्वपूर्ण है। ऋग्वेद में जन शब्द का उल्लेख 275 बार किया गया जिससे जन की भूमिका महत्वपूर्ण है। अब आगे आगे आप लोगों का उत्तर वैदिक काल में क्या थे, तो उत्तर वैदिक काल में कबीलाई परिवार थे। उत्तर वैदिक काल में भी अब घुमंतु नहीं रहे थे, लेकिन ये ये लोग अब घुमंतु नहीं रहे, अब ये लोग एक जगह ही रहने लगे, अर्थात सेटल स्थिर होने, होने लगे थे उत्तर वैदिक काल में। और कई सारे जन मिलकर जनपद बनाने लगे थे उत्तर वैदिक काल में, अर्थात कबीलाई परिवार अब भौगोलिक आकार लेने लगी थी। एक जनपद का निर्माण किया गया, जैसे कि आप लोग जनपद का नाम सुने होंगे, अंग, चंपा, ये सब। तो उत्तर वैदिक काल से ही जनपद बनाने लगे थे ये सब जन मिलकर, और भौगोलिक आकार लेने लगे थे ये सब। और भौगोलिक आकार का देखभाल राजा के द्वारा किया जाता था। अब ये जो जनपद बनाएगा तो इसका देखभाल करने के लिए भी तो कोई रहेगा, बहुत बड़ा क्षेत्र का, तो इसका देखभाल राजा के द्वारा किया जाता था। राजा का फिर चुनाव होने लगा, उसके बाद फिर राजा का राज्याभिषेक होने लगा, राज्याभिषेक के बाद राजसूय यज्ञ होने लगा। तो ये सब फिर उत्तर वैदिक काल में होने लगी थी। ये आप लोग को कुछ कुछ बीच बीच में बता दिया जा रहा है ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में अंतर क्या क्या था। अब फिर आ जाते हैं हम लोग ऋग्वैदिक काल की ओर, ठीक है। ऋग्वैदिक काल की चार संस्थाएं थी, कौन कौन? सभा, समिति, गण और विदथ। आप लोग को बोला गया कि सभा और समिति के बारे में बाद में आप लोगों को बताया जाएगा। तो अब देखिए ऋग्वैदिक काल की चार संस्थाएं थी, कौन कौन? सभा, समिति, गण और विदथ। ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक संस्थाएं थी, ये क्या थी? तो ऋग्वैदिक कालीन चार संस्थाएं थी। और ये सभा जो है आज के राज्यसभा की तरह आप इसको समझ ले समझ सकते हैं। इसमें बड़े बुजुर्ग विद्वानों की संस्था हुआ करती थी। समिति में आज के लोकसभा की तरह जैसे कि आम जनता का प्रतिनिधि सभा, क्योंकि आप लोग को पता है कि लोकसभा में जनता आम जनता का प्रतिनिधि होता है, तो ये समिति में भी आम जनता के प्रतिनिधि सभा हुआ करते थे। और ये इसको आप लोग आज के लोकसभा समझ सकते हैं। गण ये सबसे पुरानी अर्थात प्राचीन लोकतांत्रिक संस्था थी। ये इन चारों में भी सबसे प्राचीन कौन थी? तो गण थी। जैसे कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद में सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद, उसी तरह इन चारों संस्था में भी सबसे प्राचीन संस्था कौन थी? तो गण थी। सबसे पुरानी अर्थात प्राचीन लोकतांत्रिक संस्था थी गण। और आगे देख लेते हैं। आगे आप लोगों का सभा का ऋग्वेद में कितने बार उल्लेख किया गया? आठ बार उल्लेख किया गया है। समिति का उल्लेख नौ बार किया गया है। गण का उल्लेख ऋग्वेद में छियालीस बार किया गया है। ये जो है इसे आप लोग समझ लीजिए कोमा एक तरह से, जो ऊपर लिखा हुआ है ये भी नीचे लिखा हुआ है। गण का उल्लेख छियालीस बार किया गया है। विदत का उल्लेख ऋग्वेद में एक सौ बाईस बार किया गया है। ये डायरेक्ट आप लोग का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप लोग इसे नोट करके याद करके रखेंगे। आगे आप लोगों का अथर्ववेद में सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। किस वेद में? तो अथर्ववेद में। अथर्ववेद में बाद की रचना आप लोग को पता ही है कि सबसे बाद में इसी वेद की रचना की गई थी। तो अथर्ववेद में सभा एवं समिति को क्या कहा गया? प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। और समिति का मतलब आप लोग को बता ही दिया गया कि आम जन की प्रतिनिधि संस्था ये समिति होती थी। समिति जो है वो चयन क्या करती थी? तो नेतृत्वकर्ता का चयन करती थी ये समिति। और ये आम अर्थात आम जनता लोग नेतृ अपने नेतृत्वकर्ता का चयन करते थे। और जो जिनका कार्य इस नेतृत्वकर्ता अर्थात जिसे आप लोग राजा कह सकते हैं, क्योंकि आप नेतृत्व करेगा तो उसे राजा राजन कह सकते हैं। तो ये नेतृत्वकर्ता जो देखभाल या भरण पोषण करता था इसी को राजन अर्थात राजा कहा गया। और इनकी सहायता के लिए चार लोग रहते थे। अब राजा तो अकेला शासन नहीं करेगा, उनकी सहायता के लिए कुछ तो होना चाहिए, तो इनके लिए ही चार लोग हुआ करते थे। तो ये हो गया आप लोगों का। अब आगे की बात कल की जाएगी। चलिए कुछ और बता दिया जाते हैं। ये चार लोग होते थे आप लोगों का, सूतकार जिसे साथ साथी कहते थे, ग्रामणी होते थे, रथकार होते थे, कर्मार होते थे। तो ये सब के बारे में आप लोग को कल बताया जाएगा। फिर नेतृत्वकर्ता के मुख्य सहायक पुरोहित होते थे और बाद में ये पुरोहित का पद वंशानुगत हो गया था। इन सब के बारे में कल आप लोग के फिर आगे की जानकारी दी जाएगी। और तो ये समिति क्या करती थी? समिति चयन करता था अपना नेतृत्वकर्ता का, अर्थात राजा का चयन करता था। राजा का कार्य क्या होता था? तो वो जनता की देखभाल करना, उनका भरण पोषण करना, ये सब राजा के कार्य होते थे। और इनकी सहायता के लिए चार लोग होते थे। कौन कौन? सूतकार, ग्रामणी, रथकार, कर्मार। ये सब आप लोग को कल बताया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आप लोग को पहले ही मैंने कहा था कि आप लोग जब भी पढ़ने आए तो पहले का पीछे का रिवीजन सारा करके आए। और भी आप लोगों को बताया गया था कि अगर आप लोगों के पास कोई भी बीए या फिर एमए में जो भी किताब या कुंजी खरीदे होंगे उन सबको आप लोग पढ़ना शुरू कर दें, बहुत ही बहुत ज़्यादा फायदा करेगी। और प्रत्येक दिन आप लोग शुरू से अंत तक रिवीजन करके जरूर आए ताकि आप लोगों को बहुत फ़ायदा हो। तो चलिए आप पीछे का कुछ रिवीजन कर लेते हैं। तो पीछे का रिवीजन में आप लोगों का भारतीय संगीत का स्रोत क्या है? तो भारतीय संगीत का स्रोत है सामवेद। क्या है? सामवेद। और चलिए सामवेद का उपवेद कौन सा है? तो गंधर्व वेद। सामवेद का पुरोहित कौन सा है? तो सामवेद का पुरोहित है उद्गाता। कौन है? उद्गाता। ओके। ऋग्वेद का प्रारंभ में किसकी उपासना से होता है? ऋग्वेद का प्रारंभ तो अग्नि की उपासना से ऋग्वेद का प्रारंभ होता है। ऋग्वेद में इंद्र का उल्लेख कितनी बार है? दो सौ पचास बार है। अग्नि का उल्लेख दो सौ बार। ओके। सभा का उल्लेख कितनी बार किया गया है? सभा का उल्लेख आठ बार किया गया है। ये आप लोगों को फिर आज भी इसके बारे में किया गया था। आगे आप लोगों का चलिए दूसरे मंडल में किसको समर्पित है? तो दूसरा मंडल ग्रीप सम्मत को सम्मत है, ग्रीप सम्मत को समर्पित है। और छठा मतलब मंडल किसको समर्पित है? तो भारद्वाज को समर्पित है। ओके, चलिए अब कुछ पीछे चल जाते हैं। पीछे आप लोगों का अच्छा हाँ, व्यापार, जब ये क्या कहते थे, मुहरे के बारे में आप लोग को हड़प्पा सभ्यता में पता जब पढ़ाया जा रहा था तो उस समय व्यापार आप लोग को बताया गया था कि टीन का आयात कहाँ से होता था। फटाक से नाम बताइए, टीन का आयात किस देश से होता था? तो ईरान और अफगानिस्तान से होता था। उसी तरह चांदी का भी आयात ईरान और अफगानिस्तान से ही होता था। तो चलिए पीछे का कुछ रिवीजन भी हम लोग कर लिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसका पीडीएफ आप लोगों को Telegram channel पर मिल जाएगा। Telegram channel पर इसका पीडीएफ आप लोगों को सत्ताईस जुलाई 2024 को अपलोड कर दिया गया। आप लोग वहाँ से इसका पीडीएफ पढ़ सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग Telegram channel से जुड़ जाए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, वहीं पर पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you.